साउथ के मेकर्स का साउथ में नहीं बलकि बॉल वाला चल रहा है एक तरफ ऐसे स्राजमवली जैसे एपिक पीरेड ड्रामा मुवीज बॉलिवुड में जाकर बॉक्स ओफिस फाड़े के कमाई कर रही है वहीं दूसरी तरफ परशांद नील भी एक ऐसा नाम है जिन्होंने केजीएफ बना कर बॉलिवुड के अंदर एक अपनी अलग पैचान बना ली है वैसे तो परशांद नील ने अपने करियर में गिनी चुनी तीन फिल्में ही बनाई है लेकिन वो तीनों फिल्में ही सूपर एट रही है इन दिनों परशांद नील अपनी चौते फिल्म यानी सलार के लिए बहुत ज़्यादा बेजी भी चल रहे है इसी साल क्रिसमस पर यानी 22 देसमर को डंकी के साथ क्लैश हो सकती है सलार मूवी परभास और शारुख खान तब बॉक्स ओफिस बर क्लैश देखने में मज़ा तो आएगा और ओडियंस के लिए मज़ा भी बहुत ज़्यादा है इन दिनों ओडियंस के दिल में बस एक ही सवाल है कि KGF3 बनेगी या नई बनेगी लेकिन उससे बड़ा भी सवाल परशात नील के सामने खड़ा हुआ पड़ा है कि सलार मूवी क्या उनकी साथ की पहली मूवी उगरम की दीमेक है साल 2014 में उगरम मूवी आई थी उगरम मूवी के डारेकर परशात नील थे और इन्होंने इस मूवी के साथ फिलम इंड़स्ट्री में डेब्यू किया था लेकिन सलार मूवी को उगरम मूवी का दीमें कहा जा रहा है इसके लिए परभास और परशात नील ने कोई भी ओफिशल स्टेटमेंट नहीं दिया अभी तक मगर परशात नील ने एक इंटर्विव में कहा था कि उनकी मूवी उगरम उनकी पहली मूवी है और उनका मूवी बनाने का स्टाइल वही है वो ग्रे सिल्मा जादा प्रिफर करते हैं एस कंपेट तो करन जोगर की मूवी जोगे एक फैमिली ड्रामा मूवी होती है तो अगर उनके हर मूवी को ध्यान से देखा जाए तो उग्रम मूवी की जलक उनके हर मूवी में दिखेगी जहां तक KGF की बात है, KGF के अंदर भी वही हार्ट गोर एक्शन दिखा था, तो इससे ये नहीं होता कि सलार मूवी उग्रम मूवी का रीमेक हो गई है, ये कहना उग्रम मूवी का रीमेक बनती है, तो इसका मतलब साफ है कि साउथ के पास भी कॉंटेंट की कमी हो गई है, जहां दूसरी तरफ बॉलिवुड खाली रीमेक्स पे जी रहा है, साउथ की कितनी ही मूवी इसका रीमेक करके, बॉलिवुड में कई श्टार रावटी से राठ और बन गए, अब सलार मूवी रीमेक है या नहीं, ये तो रिलीस के बाद साफ हो जाएगा, लेकिन फिलाल अगर हम बात करें उग्रम मूवी की, तो ये मूवी आपको एजिली यूटूब पर देखने को मिल जाएगी, अगर आप लोगों ने इसको नहीं देखा है, तो इ लेलम मूवी कौन सी है?